हे गाईज तो आज मैं आपको सिखाऊंगा कुछ इस तरह की की ब्रोकन लव फोटो एडिटिंग जो कि आप यहां पर देख सकते हो काफी ओसम लग रही है तो वीडियो को एंड तक देखते हो आप भी इसली अपनी फोटो को कुछ इस तरह के से एडिट कर पाऊगी तो चलो के बाद आपको इस पैंसिल वाले आइकन पर आपको क्लिक करना है और यहां पर आपको काफी सारे टूल्स मिल जाएंगी तो आपको नीचे आना और यहां पर आपको एक विंटेग वाले ओप्शन पर आपको क्लिक कर लेना और इसमें से आपको जो लास्ट वाला है बारे नंबर वाला इसको आपको सेलेट करना और इसकी सेटिंग्स माना और सेटिरेशन को बिल्कुल डाउन कर लेना और इसको थोड़ा सा इंक्रीज करना और इसको आपको कुछ इस तरीके से रख लेना और फिर यहां से आपको डान कर लेना इतना कर लेन की बाद आपको उपर ल बिल्कुल जीरो और कुछ इस तरीके से जूम करना और इस वाले इफेक्ट को आपको या करना आपकी जहां पर भी स्कीन है वहां वहां से आपको एरेज कर लेना जहां जहां स्कीन है वहां वहां से एरेज कर लेना और जो यह हैर है यहां से भी आपको हैर से भी कुछ इस तर प्रेफेक्ट तरीके से करना, तब हमारी एडिटिंग बेस्ट लगेगी, तो मैं फटा-फट से एरेज कर लेता हूं, तो कुछ इस तरीके से एरेज कर लेने के बाद, आप देख से तो काफी जगया पर एक्स्ट्रा हो गया है, तो वहाँ पर क्या करना है, इसको कुछ इस तरीके से एंड्रेट कर लेना, और आपको इफेक्ट को वापस से कुछ इस तरीके से ड्रो कर लेना, जहां पर एक्स्ट इरेस हो गया वहां वहां से तो कुछ इस तरीके से कर लेना आपको और फिर यहां से क्या करना आपको दन कर लेना और यहां से आपको आना बैक और आपको इस पैंसिल आले आइकन पर आपको क्लिक करना और यहां से आपको आना नीचे और इस डबल एक्सेज़ आले आइकन पर क्लिक करना एड़ फोटो पर क्लिक करना और आपको आना यहां से पींस में और यहां से आपको एक य यहाँ सर्फ दैन्स कर लेना फिर आने आपको इस पेंसिललाइड आइकन में और आइड़ी खनY पाला एंड पाले एकन कर लेकन और यहाँ से सेडो है इसको भी एड कर लेना और बीच वाले पर क्लिक करना है और इसको भी एड करना है लेकिन इसको थोड़ा सा एड़्जेस्ट करना है कुछ इस तरीके से हलका सा रखना है बस नीचे और फिर यहां से आपको टैन कर लेना अगेन आपको आना इस पेंसे वाले आइकन मे डबल एक्स वाले पर क्लिक करना है एड़ फोटो पर क्लिक करना है और इस बास आपको रेड़ पैनल एड़ करना है कलर वाला और आपको बीच वाले पर क्लिक करना है और यहां से आपको यह वाला सब्ट्रेट वाला सेलेक्ट कर लेना है और ओर वे भी आप देख सकते हो तो और लिक काफी best है तो यह माज select करता हूं और फिर यहां से आपको done करना और फिर आना आपको उपर layers में view directors प्र क्लिक करना और आपको double clicks क्रादरी पर क्लिक करना और यहां से आपको इस razor वाले ब्रसट करना है तो टी-shirt आपकी काफी बड़िया लगींगी और जो आपकी फोटव है उसके साथ आपकी एकदम टी-set अब मैच हो जाए यही और फोटो में काफी बढ़िया look rank होगा तो कुछ इस तरीके से मैं कलर को ड्रो कर लेता हूँ आपको भी कुछ इस तरीके तो कुछ इस तरीके से आपको ड्रोग कर लेना और फिर यहां से आपको डन कर लेना और यहां से आपको अना बेग और इस पैंसिल आइकन पाप को क्लिक कर लेना और यहां से आना आपको उपर और इस वाले सेलेक्टिव वाले टूल पर क्लिक करना और कुछ इस तरीके से को सिलेट करना और इसको थोड़ी सी ब्राइडनेस को इंक्रीस कर लेनी है और इसी तरी से आपको चहां पर भी डार्क है वहां से कुछ इस तरी किसे ब्राइडनेस को इंक्रीस कर लेना और फिर यहां से आपको डन कर लेना और इस पेंसुल ले आइकन पापको क्लिक करना और फिर यहां से क्या करना आपको डंड कर लेना अब आपको यहां करना यहां से इस सेर वाले आइकन पर क्लिक करना और इस फोटो को हमें सेर करना लाइट रूम एप्लिकेशन में तो मैं यहां से लाइट रूम में इसको सेर कर देता हूं तो फोटो को एड़ करने के बाद आपको यह वाला प्रिसेट भी यहां पर लाइट वूम एड़ कर लेना इसका लिंक में आपको डिस्क्रिस में दे दिया है एड़ कर लेने के बाद आपको यहां करना है यहां पर आपको त्री डॉट पर क्लिक करना और यहां से आपको में और 3.PolClid करना और यहां से आपको past setting कर देना तो देख सकते हो causing आपकी photo काफी ओसम लग रही है और mistake मिं कुछ इस तरह की editing हो गई है save करने के लिए simply share वाले icon पर क्लिक करना और save to device पर क्लिक करके फोटो को सेव का लेना